नमस्कार मित्रों, मैं Lalit Dhanawat स्वागत करता हूं आप सभी का Rajasthan के सिंह द्वार Alwar में। एक सैर और इतिहास एपिसोड के तहत मैं और मेरे सहयोगी पीयूष आपको Alwar जिले के दुर्गों, Alwar जिले के स्थापत्य की दृष्टि से महत्वपूर्ण स्थलों की हम आपको यात्रा कराते हैं और वहां के इतिहास से परिचित कराते हैं। Rajasthan का जो सिंहद्वार Alwar है, यह रियासतकालीन स्थापत्य की दृष्टि से Rajasthan ही नहीं संपूर्ण भारत में अपनी असीम पहचान रखता है। आज हम आपको एक ऐसे ही एक विशाल दुर्ग की यात्रा कराने वाले हैं, वहां के इतिहास से परिचित कराने वाले हैं। तो आइए हम चलते हैं उस दुर्ग की इतिहास की ओर। यह दुर्ग जिसे Bhadarpur दुर्ग के नाम से जाना जाता है, Bhadarpur Alwar Bhiwadi mega highway पे लगभग Alwar जिला मुख्यालय से लगभग 8 किलोमीटर की दूरी पर चिकानी कस्बा स्थित है। चिकानी से पूर्व की ओर 5 किलोमीटर चलने पर आता है Bhadarpur. यहीं पर पहाड़ी पर बना हुआ है यह दुर्ग। यह Bhadarpur दुर्ग की जो चारों ओर की जो चौड़ी और मजबूत सुदृढ़ प्राचीरें हैं, उन्हें देख करके ही इसके इतिहास की जानकारी हमें मिलने लगती है। ये अलग बात है कि इसके अंदर के जो कुछ मकानात हैं वो आज खंडित अवस्था में हैं, क्योंकि उन्हें खंडित अवस्था में जो लाया है वह मानव का लालच है। मानव के लालच जो खजाने की खोज के अंदर इस वहम में उसने यहाँ के मकानों को खंडित किया है। खंडित अवस्था के लिए समय की जो मार है वो भी काफी हद तक जिम्मेदार है। Bhadarpur दुर्ग जो है इसके इतिहास से हम आपको परिचित कराने वाले हैं कि खानजादा शासकों का जो इतिहास यहाँ पर रहा उसमें कौन-कौन शासक यहाँ पर रहे और किन शासकों ने इसको बसाया और इसे विस्तार दिया। यह किला पूर्व में आमेर के निकुंभ शासकों के अधीन था। निकुंभों के बाद यहाँ खानजादा राजपूतों का अधिकार हुआ। खानजादा मुस्लिम शासक रहे थे, लेकिन हम आपको यहाँ बताना चाहेंगे कि खानजादा पूर्व में हिंदू राजपूत थे। इन्होंने दिल्ली के तुगलक वंशी शासक फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में इस्लाम धर्म को ग्रहण किया था। खानजादा वंश में पहले शासक जो होते हैं उनका नाम है सांभरपाल जादू। दरअसल इनके दूसरे नाम भी हमें इतिहास में मिलते हैं। सांभरपाल जादू को समरपाल जादू, सोनपरपाल जादू के नाम से भी जाना जाता रहा है। सांभरपाल जादू का संबंध बयाना क्षेत्र के शासक थिनपाल के वंश से जोड़ा जाता है।
तेरह सौ इक्यावन ईस्वी में दिल्ली के शासक बने फिरोज शाह तुगलक के काल में सांबरपाल कोटला दुर्ग के अधिकारी थे। सांबरपाल बहुत ही बहादुर व कुशल निशानेबाज था। एक बार शिकार के दौरान शेर का शिकार करते हुए फिरोज शाह तुगलक का निशाना अचानक चूक जाता है और फिरोज शाह तुगलक की ओर तेजी से दहाड़ मारते हुए हमला करने वाले शेर को भाले के एक वार से ही सांबरपाल धराशाही कर देते हैं। फिरोज शाह तुगलक ने सांबरपाल को इसी कार्य के लिए नाहर नामदे खान की उपाधि प्रदान की थी। सांबरपाल ने अपना नाम नाहर खान रख इस्लाम धर्म ग्रहण कर लिया। नाहर खान के ससुर झामू सिंह चौहान धर्म परिवर्तन से नाराज थे। एक रात्रि झामुवास आए बहादुर नाहर खां की बेहोशी में झामू सिंह चौहान ने हत्या कर दी। नाहर खान की हत्या का बदला उसके पुत्र मलिक अलाउद्दीन खान ने झामू सिंह चौहान के परिवार को कत्ल करके वह झामू सिंह की हत्या करके लिया और अपने पिता नाहर खान का शव झामुवास में ही दफन कर दिया था। इस किले को देखने पर हमें यहाँ पर जल संरक्षण का एक वैज्ञानिक उदाहरण हमें नजर आया। वह उदाहरण जिसे आज की मानव जाति को बहुत ही आवश्यकता है और वह है जल संरक्षण की। जो प्राकृतिक जल है उस प्राकृतिक जल को संरक्षण, बरसात के पानी को जो संरक्षण उस काल में शासकों के द्वारा किस तरीके से दिया गया वह हम आपको दिखाते हैं। आप ये दीवार जो देख रहे हैं जो ढलान लिए हुए है, यहीं से पानी चारों ओर प्राचीरों से इकट्ठा होकर के इस कुएं के अंदर आता था। आप देख रहे हैं सामने ये नाली नुमा एक दीवार बनाई हुई है जिसके नीचे एक दरवाजा बना हुआ है। इधर से उधर लोग आते जाते रहे हैं, लेकिन यह यहाँ इसके पानी सीधा इस कुएं के अंदर इकट्ठा हुआ करता था। इस कुएं के पानी को संरक्षण दिया जाता था, यानी कि साफ सुथरा रखा जाता था और इसी कुएं के पानी का इस्तेमाल इस किले में रहने वाले लोग किया करते थे। यहाँ कुआं तो हमें दिखा ही, इसी जल संरक्षण का एक बड़ा उदाहरण और हमें मिला जिसे हम Rajasthan में टांका के नाम से जानते हैं। टांका जो होता है यह नौ फुट लंबा, नौ फुट चौड़ा और नौ फुट गहरा एक गड्ढा होता है, यानी कि सीमेंटेड वो गड्ढा होता है पक्का।
जिसमें जल को वर्ष भर के लिए संरक्षित रखा जाता था। आप देख रहे हैं इसके अंदर कि ये टांका ही है जिसमें पानी इकट्ठा करके रखा जाता था और यहाँ के बासिंदे वर्ष भर उसका इस्तेमाल किया करते थे। यह एक वैज्ञानिक उदाहरण है जिसका प्रयोग आज भी किया जाता है। इस कमरे को देखने पर आप ये देख पाएंगे इसके इतिहास को कि यहाँ की जो शैली है, जो बनावट है, उससे हमें पता लगता है कि यह शासक का कमरा रहा होगा, क्योंकि यह काफ़ी बड़ा कमरा है और इसके जो दरवाजे हैं उसके दरवाजों को जो स्थापत्य है और इसके दरवाजों पर जो ऊपर डिज़ाइन बना हुआ है वह इस बात को शो करता है कि यह यहाँ के राजा का कमरा रहा होगा। अब हम यात्रा करते हैं बहादुरपुर दुर्ग के इतिहास की ओर। हम चलते हैं आगे। हम आपको बताते हैं कि यहाँ नाहर खान, जिसका पूर्व नाम सामरपाल जो रहा था, उसके बाद जो शासक बना उसका पुत्र जिसका नाम था बहादुर खान। बहादुर खान का शासन यहाँ 1402 ईस्वी से 1412 ईस्वी तक बताया जाता है। 1406 ईस्वी में बहादुर खान ने इस बहादुरपुर दुर्ग की स्थापना की, इसे विस्तार दिया और आसपास के क्षेत्रों में जो यहाँ निकुंभों का शासन था उन्हें यहाँ से परास्त किया। बहादुर खान के नाम पर ही इस दुर्ग का नाम बहादुरपुर दुर्ग रखा गया है। इस दुर्ग को सुरक्षा प्रदान करने के लिए इसके चारों ओर विशालतम बुर्ज बनाई हुई हैं। उन बुर्जों पर तोपें रखी जाती थीं। यदि कोई हमलावर यहाँ आक्रमण करे तो उन हमलावर सेना पर तोपों से आग के गोले बरसाए जाते थे। आप देख रहे हैं कि इसकी निचली जो दीवार है, यहाँ यह इसका बुर्ज है। ऐसी बुर्जें के इस किले के चारों ओर हैं और इन बुर्जों पर ही तोपें रखी जाती थीं और सुरक्षा अधिकारी चौबीसों घंटे यहाँ पहरा दिया करते थे ताकि यहाँ कोई शत्रु आक्रमण ना कर सके। ये इसकी दूसरी बुर्ज है, यहाँ पर भी तोप रखी होती थी। 1412 ईस्वी में बहादुर खान ने अपना राज्य अपने पुत्र अकेलम खान को सौंप दिया था। मेवात के अंतिम खानजादा शासक के रूप में यहाँ के शासक हुए थे हसन खां मेवाती।
इन्होंने बहादुरपुर को मेवात की राजधानी बनाया। हसन का मेवाती मित्रों वही शासक हैं जिन्होंने खानवा के युद्ध में बाबर के विरुद्ध मेवाड़ के शासक राणा सांगा की Alwar की ओर से सहायता की थी। अब हम इस किले के जो सुरक्षा इंतजाम थे उनकी ओर आपका ध्यान आकर्षित करने का प्रयास करते हैं। इस किले के चारों ओर आपको प्राचीर नजर आ रही है। यही प्राचीर इस किले को सुरक्षा प्रदान किया करती थी। इस किले की जो दीवार है उस प्राचीर पर ये हर जगह हॉल बने हुए हैं। यहाँ एक छोटी-छोटी सी गुंबदनुमा उनमें बीच में हॉल बनाए हुए हैं। इन हॉल्स के माध्यम से ही जो अंदर सुरक्षा प्रहरी हुआ करते थे वो बाहरी हमलावर सेना पर बंदूकों से हमला किया करते थे। यह कमरा जो कि खंडर है फिलहाल, जो आपको नजर आ रहा है, यह निरीक्षण करने पे ऐसा प्रतीत होता है कि सुरक्षा अधिकारी का कोई कमरा रहा है। इसके जो तीन झरोखे ये बने हुए हैं, इनके माध्यम से पूरे शहर, जो पूरा कस्बा, जो बहादुरपुर कस्बा है, उसको निहारा जा सकता है। यह वर्तमान में विस्तार हुआ है जो शहर जो बसा है, लेकिन उस समय नहीं था। तो यहाँ जब कोई सेना आक्रमण किया करती थी तो उस सेना को आसानी से देखा जा सकता था और उस सेना पर हमला किया जा सकता था और अपने इस किले को सुरक्षा प्रदान की जा सकती थी। ऐसी प्राचीर इस किले के चारों ओर बहुत ही सुदृढ़ रूप में हमें नजर आती है। बीचों बीच यहाँ एक बड़ा दालान जो आप देख रहे हैं, यहाँ जो शासक था वो अपनी सेना को विभिन्न प्रकार के इंस्ट्रक्शंस जो होते थे वो दिया करता था। यहाँ इकट्ठा करके यदि कभी हमला हो रहा है तो सेना को क्या संदेश देना है, इस प्रकार का यह नजर आता था। यह इस किले का गुप्त द्वार है जो लगभग हर किले में हुआ करते हैं। यदि ऐसा होता था कि कोई सेना किले के अंदर आ गई है या कोई हमला बहुत ज़्यादा बढ़ गया है तो शासक सपरिवार और अपने सहयोगियों के साथ ऐसे गुप्त रास्तों से दूसरी जगह निकल सकते थे। Rajasthan के तमाम दुर्गों में आपको इस प्रकार के गुप्त रास्ते, ऐसी गुप्त जो सुरंगें हैं वो यहाँ मिलती हैं और उन्हीं सुरंगों के माध्यम से वो सुरक्षित रूप से बाहर निकल जाया करते थे। इसी किले से एक गुप्त सुरंग जो है वो यहीं पास में स्थित एक पहाड़ी की ओर जाती है, जिसकी वीडियो हम बाद में आपको बनाकर दिखाएंगे।
हम यहाँ एक बात बड़ी विनम्रता और निवेदन के साथ कहना चाह रहे हैं आपसे कि बहुत से हमारे मित्रों के द्वारा Rajasthan के दुर्गों पर वीडियोस बनाए जाते हैं, लेकिन बड़े दुख की बात है कि उन्हें इतिहास की जानकारी बिल्कुल नहीं होती है और हमारे इन किलों को वो भूतिया किला कह करके शो करते हैं, जबकि मित्रों सच यह है कि कोई भी किला भूतिया नहीं है। आप इन किलों की यात्रा, आप इन किलों को देख सकते हैं सपरिवार, यहाँ किसी प्रकार का कोई डर नहीं है। हो सकता है किसी बंद किले में किसी असामाजिक तत्व की कोई बात हो सकती है, लेकिन हमें ऐसा कुछ यहाँ नजर नहीं आता। सिर्फ अपने सब्सक्राइबर्स बढ़वाने के लालच में वो इस प्रकार का दुष्प्रचार करके इन किलों के इतिहास का ही इतिहास बिगाड़ रहे हैं। यह बड़े दुख की बात है, जो कि ऐसा नहीं होना चाहिए। हमें जानकारी दी जाए, वो इस प्रकार की सटीक जानकारी हो ताकि हम इतिहास से परिचित करा सकें हमारे आज की युवा पीढ़ी को। हमारा ये प्रयास जो लगातार हम लोग कर रहे हैं, इस प्रयास में हमारा जो बड़ा सहयोग है वो आपके द्वारा की जाने वाली हौसला अफजाई है। आपके हौसले से ही हम लोग, आप जो हमें आशीर्वाद प्रदान करते हैं, उसी से इस प्रकार का कार्य कर रहे हैं। आज का ये वीडियो जो हमने बनाया है, इसमें तकनीकी सहयोग जो पीयूष के द्वारा मेरे साथ रहा है, वह आपको कैसा लगा? यदि आपको अच्छा लगा है तो हमारा आपसे निवेदन है कि प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब करें, इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर इसलिए करें ताकि आज की युवा पीढ़ी और Rajasthan ही नहीं, पूरा भारत और विश्व हमारे Alwar के इतिहास से परिचित हो सके। हम आपके द्वारा किए जाने वाले सहयोग के प्रति बहुत बहुत आभारी हैं। यह प्यार लगातार आपका हमारे साथ बना रहे, हम यही चाहते हैं और ऐसा ही प्रयास आगे भी हम आपके लिए करते रहेंगे और अन्य दुर्गों के इतिहास से आपको परिचित कराते रहेंगे। आप सभी के सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।